सबसे बड़ी चुनौती क्या लगती है दो हज़ार तेईस में आपके सामने, क्या हो सकती है, और सबसे आसान क्या लगता है दो हज़ार तेईस में आपके लिए?
देखो, सबसे बड़ा जो कांग्रेस पार्टी और हम लोगों के लिए है कि यूथ को कांग्रेस पार्टी से जोड़े रखना हम लोगों का मुख्य मुद्दा रहेगा और उसी पे मैं मैं समझता हूँ कि पार्टी का ध्यान होना चाहिए, क्योंकि पिछला चुनाव जो कांग्रेस पार्टी सत्ता में आई तो युवाओं का अगर आ, समर्थन पार्टी के साथ नहीं होता तो हम लोग लगभग सौ सीटों पर रहे और कहीं ना कहीं दस सीटें पाँच सीटें अगर यूथ हमारे साथ नहीं रहता तो ऊपर नीचे हो जाती, तो उस समय भी हम लोग सत्ता से बाहर हो सकते थे। तो यूथ को पकड़ के रखना, उनके मुद्दों पर काम करना, उनको जोड़े रखना, ये पार्टी का ध्यान मुख्य तौर पर होना चाहिए और इसी पे पार्टी को काम करना चाहिए।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संतोष पांडे है। मैं इसमें हूँ राजस्थान की राजधानी जयपुर में। राजस्थान में राजनीतिक हलचल लगातार कुछ न कुछ इन दिनों हो रही है। कभी कहा जाता है कि वसुंधरा को भाजपा से आउट किया जा रहा है, कभी कहा जाता है कि अशोक गहलोत राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने जा रहे हैं, तमाम चीज़ें हो रही हैं। लेकिन कुछ दिन पिछले अगर दौर में चले, दो साल पहले भी इसी तरीके की हलचल मची हुई थी और उस हलचल में सबसे चर्चित चेहरा अगर कोई था तो वो थे मुकेश भाकर, जो नागौर जिले के लाडनूं विधानसभा से विधायक हैं। मुकेश जी हमारे साथ में जुड़ चुके हैं। मुकेश जी, आ, सरकार में आप हैं, सरकार आपकी है, आप मंत्री भी नहीं हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चित अगर कोई होता है तो मुकेश भाकर ही क्यों हो जाते हैं?
देखिए, ऐसा नहीं है कि जब आप लोग बेबाकी से बोलोगे, जो चीज़ें आपको ठीक है, जो ठीक नहीं है, जो पार्टी के हित में नहीं है, जनता के हित में नहीं है, तो वो मुद्दे हमने उठाए। कहीं भी कहीं भी इस तरह की, की कोई चीज़ें नहीं रही कि गलत बात हमने रखी हो। तो जो मेन मुद्दे हैं उन्हीं पे हमेशा अपनी बात को रखा, तो कहीं ना कहीं आम जनता का प्यार, मीडिया का प्यार साथ रहा, इसकी वजह से ये सब चीज़ें हुई।
लाडनूं जिस विधानसभा क्षेत्र से आप आते हैं, वहाँ मैं देख रहा था कि आपने जिस विधायक जो सिटिंग एम एल ए थे शायद उनको आपने हराया पंद्रह हज़ार के अधिक के मार्जिन से। जब आपने डिसीजन लिया कि आपको पायलट साहब के साथ जाना है और उस दौरान आपके तमाम ट्वीट्स लगातार आते थे, आप उस ट्वीट्स में ये लिखते भी थे, मैं, मैंने खूब पढ़ा उसको कि हम कांग्रेस के खिलाफ नहीं हैं लेकिन एक व्यक्ति के खिलाफ हैं, जो जिस तरह की चीज़ें हो रही थी। तो आपको क्या लगता था कि आपके जो लोग हैं, जो आपकी विधानसभा क्षेत्र के लोग हैं, वो आपको क्या रिएक्ट कर रहे थे उस समय कि नहीं आपका डिसीजन सही है, या आपने कभी सोचा कि उनके ऊपर उनका क्या रिएक्शन हो रहा होगा जो आपकी जनता है वहाँ की?
देखिए, आम वहाँ की जनता के और मेरे लोगों में सब में ये था कि ये sachin Pilot जी के साथ का आदमी है, sachin Pilot जी के का साथी है, उनके साथ रहा है। तो उनका ये था कि आपने जिस नेता ने आपको यहाँ तक पहुँचाया आप उसके साथ रहे। और दूसरा कि आप हम भारतीय जनता पार्टी कहीं ज्वाइन नहीं कर रहे थे और भारतीय जनता पार्टी का कोई हमसे ताल्लुकात नहीं था। तो मुझे मेरे किसी आदमी ने ये नहीं कहा कि आपने गलत किया। उन्होंने कहा जिस नेता ने आपको बनाया आप उसके साथ रहे, यही आपकी खासियत है और यही आपको करना चाहिए था।
मतलब लोगों का रिएक्शन आपके लिए अच्छा था कि भाई आप जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं उस दौरान।
हाँ, मैं मेरी जनता का और मेरे सब लोगों का रिएक्शन ठीक था कि आप लोग जो मुद्दा उठाया है और जिस तरह की बात रखी है, राजनीति में आप जीतते ही एक आराम की ज़िंदगी में आ जाओगे और आप लोग अपने चीज़ों से भटक जाओगे तो सिर्फ पाँच साल के लिए तनख्वाह पेंशन लेने के लिए हम लोग बने नहीं हैं। अगर सही मुद्दे हम लोग नहीं उठा पाए तो किस तरह किस तरह के जनप्रतिनिधि हम हैं। तो मेरी जनता का रिएक्शन हमेशा मेरे फेवर में रहा।
मुकेश जी, सरकार आपकी है और जब आप भी उस दौरान चर्चा में आए तब भी सरकार आपकी ही थी। आपने क्या ऐसा किया है लाडनूं के लिए? दो तीन सवाल मैं आपसे करूंगा क्योंकि विधानसभा चुनाव भी आने वाला है, पास में ही है दो हज़ार तेईस में, उसमें आप मैदान में जाएंगे। दो तीन चीज़ें बताते चलिए जो लाडनूं के लिए आपने बेहतर किया हो, जो पहले के विधायक नहीं कर पाए और जो आपके दिल में था कि हमको यही करना है चुनाव जीतने के बाद।
देखिए, मैं जब चुनाव लड़ा तो जनता ने मुझसे कुछ उम्मीद नहीं की। उनका एक मोह भंग हो गया था कि दो ही परिवार है जो आपस में हमेशा लड़ते रहते हैं, जब कभी बी जे पी कभी कांग्रेस लाडनूं में।
लाडनूं में।
तो उनका था कि एक नया चेहरा हम लोग देखें जो छात्र राजनीति से निकल के आया है, युवाओं की राजनीति जिसने प्रदेश में की है, वो भरोसा मुझ पे किया। मैंने जो वादे वहाँ किए थे, अभी सीवरेज का काम है, लगभग दो सौ करोड़ रुपए की वो योजना है और वो जयपुर वहाँ लाडनूं में चल रही है और चुनाव से पहले पहले वो ख़त्म हो जाएगी। गर्ल्स कॉलेज वहाँ का मुख्य मुद्दा जो मैंने रखा वहाँ अपनी विचार लोगों के सामने कि गर्ल्स कॉलेज यहाँ होनी चाहिए, हमारी बच्चियाँ या तो डीडवाना या सुजानगढ़ पढ़ने जाती है, गर्ल्स कॉलेज वहाँ शुरू हो चुका है। रोडों की स्थिति खराब थी, लगभग दो सौ किलोमीटर की रोडें वहाँ बन रही है और चुनाव तक वो बन जाएगी। कोर्ट का मुद्दा था कि केवल एक ए सी जे एम कोर्ट वहाँ था, एक जे एम कोर्ट वहाँ था, ना ए डी जे था ना ए सी जे एम था, वो दोनों कोर्ट वहाँ शुरू हो चुके हैं। तो एक कस्बा लाडनूं जो हमेशा से एक वहाँ लोगों की नज़र से दूर रहा या जो प्रताड़ित जगह रही, हमेशा आसपास के कस, कस्बे डेवलप हुए, वहाँ नहीं था, एक सांप्रदायिक तनाव का माहौल हमेशा रहा। तो इन चीज़ों से ऊपर उठकर लाडनूं की जनता विकास के दौर में बाकी विधानसभाओं के बराबर आ चुकी है। आम आदमी की वहाँ सुनवाई हो रही है, जन सुनवाई के माध्यम से हर आदमी, चाहे वो पॉलिटिकल है चाहे नहीं है, चाहे कोई तबके का है कोई वर्ग का है, वो आकर मुझसे मिल सकता है। तो ये चीज़ें काफ़ी जो मैंने विकेंद्रीकरण करने का कोशिश की कि आम आदमी केवल दस बीस लोग ही वहाँ राजनीति नहीं करेंगे, आम आदमी की भी भागीदारी वहाँ हो सकती है। इसको लेकर मैंने काम किया और मुझे लगता है बहुत हद तक मैं उसमें सफल भी रहा हूँ।
अगर ये ये मैं जानना चाहूँ कि जो यूथ लीडर्स यहाँ हैं राजस्थान में बड़ी संख्या में हैं, आपके पार्टी में भी हैं, आपको कौन सा ऐसा यूथ लीडर है जो आपको बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है कि नहीं मुझे अगर आगे मौका मिला तो हम इसी तरीके से काम करेंगे, या यही बन करके मुझे जीना है, या मुकेश भाकर की अपनी एक अलग पहचान होगी?
देखिए, काफ़ी लोग हैं, आप जीवन में बहुत से लोग हैं जिनसे आप कुछ कुछ सीख सकते हैं। वो आपका नेता भी हो सकता है, आपका कार्यकर्ता भी हो सकता है, लेकिन एक जो कार्यशैली और जिस तरीके का एक लोगों के इस राजनीति के प्रति अपना एक जिसका ध्यान रहा है और जिस नेता ने इस राजनीति को एक स्वच्छ राजनीति रखने की कोशिश की है वो Sachin Pilot जी है। उनसे मैं काफ़ी चीज़ें सीखता हूँ और मैं बहुत हद तक उनसे प्रभावित हूँ भी हूँ कि उन्होंने मतलब एक राजनीति को साफ सुथरा रखने की, राजनीति में मुद्दों की राजनीति कैसे रहे उस पर उन्होंने काम किया, किस तरह से जनता से आपको मिलना है, किस तरीके से राजनीति को आगे ले जाना है, इन चीज़ों पर मैं उनसे काफ़ी प्रभावित हूँ।
एक चीज़ और जान, जानना चाहूँगा कि आपके ही ज़िले के हैं वो जो दूसरे विधायक हैं रामनिवास जी, उनकी शादी हुई, उस दौरान आप ड्राइवर तब चला के आप उस सीट पर बैठे हुए थे, आप गाड़ी लेके गए, तो आपको अब अब आपको कब देखा जाए दूसरी वाली सीट पर, कब आप दिखाई दे सकते हैं?
देखो, रामनिवास जी और मैं दोनों हम लोग छात्र राजनीति से साथ रहे, छोटे भाई बड़े भाई की तरह। और जब उनकी शादी थी उस समय मैंने गाड़ी चलाई और हम दोनों साथ में वो दूल्हा बने, मैं बड़े भाई के तौर पे उनके साथ रहा उस समय। तो एक हम दोनों का एक आपस में भाई वाला रिश्ता हमेशा सा रहा है और कहीं ना कहीं वही फ़ोटो आप लोगों को उस समय देखने को मिली। और मैं जब अपनी बात करूं तो मैंने अभी नहीं सोचा है कि शादी, क्योंकि छात्र राजनीति युवा राजनीति करते हैं, एम एल ए बनने से पहले तो कभी सोच में नहीं था, लेकिन अब ये देखते हैं अगले चुनाव के बाद या कहीं ना कहीं राजनीति से शादी ना हो जाए, क्योंकि अभी ऐसा कुछ सोचा नहीं।
राजस्थान के सबसे मोस्ट बैचलर अगर पुरुषों की बात की जाए मेल्स में तो आप हैं। और दूसरी चीज़ है, एक ये भी कहा जा रहा है कि जो अगला चुनाव तेईस का होगा काफ़ी टफ होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे जो पुराने नेता यहाँ के जो दिग्गज हैं वो आउट हो रहे हैं धीरे धीरे, उनको एक तरह से पार्टी के द्वारा ही दोनों पार्टियों से गायब किया जा रहा है। सबसे बड़ी चुनौती क्या लगती है दो हज़ार तेईस में आपके सामने क्या हो सकती है, और सबसे आसान क्या लगता है दो हज़ार तेईस में आपके लिए?
देखो, सबसे बड़ा जो कांग्रेस पार्टी और हम लोगों के लिए है कि यूथ को कांग्रेस पार्टी से जोड़े रखना हम लोगों का मुख्य मुद्दा रहेगा और उसी पे मैं मैं समझता हूँ कि पार्टी का ध्यान होना चाहिए, क्योंकि पिछला चुनाव जो कांग्रेस पार्टी सत्ता में आई तो युवाओं का अगर आ, समर्थन पार्टी के साथ नहीं होता तो हम लोग लगभग सौ सीटों पर रहे और कहीं ना कहीं दस सीटें पाँच सीटें अगर यूथ हमारे साथ नहीं रहता तो ऊपर नीचे हो जाती, तो उस समय भी हम लोग सत्ता से बाहर हो सकते थे। तो यूथ को पकड़ के रखना, उनके मुद्दों पर काम करना, उनको जोड़े रखना, ये पार्टी का ध्यान मुख्य तौर पर होना चाहिए और इसी पे पार्टी को काम करना चाहिए।
राजनीति के अलावा क्या रहता है आपके जीवनचर्या में कि भाई कभी आप बहुत शेरो शायरी करते हैं, ट्विटर पे हम लोग देखते रहते हैं, और आपने एक बहुत अच्छी सी चीज़ें लिखी, इलेक्टेड चीज़ें आपने लिखा है वहाँ विधिवत तरीके से आपके ट्विटर बायो में है। आप सिलेक्शन नहीं बल्कि इलेक्शन में बहुत ज़्यादा विश्वास रखते हैं ऐसा।
देखिए, मैं इस विधायक से पहले दो चुनाव मैंने लड़े, एन एस यू आई का पूरे राजस्थान का भ्रमण मैंने हर जिले का मैंने किया और उसके बाद जो बड़े पैसे वाले लोग थे, राजनीतिक ताल्लुकात वाले लोग थे, उनको हराकर मैं वो चुनाव जीता। और उसके बाद नेशनल सेक्रेटरी में रहा, यूथ का वाइस प्रेसिडेंट में रहा और उसके बाद यूथ कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष भी मैं रहा, वो भी चुनाव जीत कर। एक बड़ा संघर्ष भी उस समय मेरे हिस्से आया कि चुनाव किस तरीके से हैक हुए, क्या क्या परेशानी आई, उसके बाद में मैं अध्यक्ष बना। तो वो इलेक्टेड दोनों जो संगठन है उनका मैं अध्यक्ष रहा हूँ। तो मेरा हमेशा से एक इस युवा राजनीति में इंटरेस्ट रहा है, क्योंकि इसी इसी राजनीति से राजनीति ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। तो हमेशा ये रहता है कि हम जैसे लोग जो साधारण परिवारों के, जिनका राजनीति से ताल्लुकात नहीं है, जिनका परिवार राजनीति में हमेशा से एक्टिव नहीं रहा है, वो लोग कैसे इस राजनीति के हिस्से में आ सकें, उन लोगों को हम लोग कैसे मौका दे सकते हैं। इसीलिए ये छात्र जो संगठनों की राजनीति वो मैंने की और हमेशा से इसमें मेरा इंटरेस्ट रहा। मैं विधायक बनने के बाद पहला पूरे भारत में आदमी होऊंगा यूथ का जो जिसने विधायक बनने के बाद यूथ कांग्रेस का अध्यक्ष का चुनाव लड़ा और मैं जीत के आया। वो चुनाव लड़ने का मुख्य वजह ये थी कि कितने मेरे जैसे लोग, कितने मुकेश भाकर और मैं इस राजनीति में ला सकता हूँ, जिनको जो लोग विधानसभा तक पहुँच सके, जो लोग अपने लोगों की आवाज़ उठा सके, उनको सही मौका कैसे मिले, उस पर काम करने का हमेशा से मन रहा और उसी पे मैं करता रहूँगा।